हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की, और आज भी जो है नीचे से अच्छी खासी एक बाउंस बैक आया है इसके अंदर। सवेरे अगर देखा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आज का लो भी नौ सौ पिचासी के आसपास है। यहाँ से कल की तरह अच्छा बाउंस बैक आया। क्या ये इसके अंदर तेज़ी बरकरार रहती है या नहीं, वो हम देखेंगे, एनालिसिस करेंगे। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। शाम को भी बाजार बंद होने के बाद भी इसके ऊपर चर्चा करेंगे। पहले तो देख लेते हैं आज के कारोबार की बात। अभी क्या वॉल्यूम जो है साढ़े आठ लाख के आसपास हुआ है। अभी टाइम की बात करें तो साढ़े ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हुआ है। एक हज़ार ग्यारह के आसपास का प्राइस चल रहा है। यहाँ पर देखें आज के कारोबार की बात तो अभी जो है ग्यारह बजे के आसपास की यहाँ पर अपडेट है। पाँच लाख की ट्रेडिंग हुई और ढाई लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है। और अभी ये रिसेंटली जो है अच्छा खासा वॉल्यूम हुआ है, ऐसा लग रहा है। जैसे कि पंद्रह मिनट का चार्ट के अंदर हम देखें, ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये रिसेंटली जो है ये आधे घंटे में ये अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ तेज़ी देखने को मिली। और कल भी अगर आप देखेंगे तो वही सिचुएशन बनी हुई थी। यहाँ से लेकर यहाँ तक एक अच्छी खासी इसी लेवल के आसपास था, एक हज़ार और पंद्रह के आसपास, जो आज इसने हाई बनाया है। अभी की अगर बात करें तो एक हायर हाई और हायर लो की सिचुएशन यहाँ पर बनी हुई है। ये पिछली चार कैंडल की अगर बात करें तो ये पंद्रह मिनट की कैंडल। और ये मतलब कि फॉलोइंग बाइंग अगर आती है तो अच्छा रह सकता है। बाजार के अंदर जो है आज करेक्शन है, इसके अंदर भी करेक्शन था, और इसीलिए हमने कई बार बोला है कि सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है उसके ऊपर आप जो है नज़र रख सकते हैं। फिलहाल अभी कुछ लेवल को इसको अगर ये पार करता है तो इसके लिए अच्छा रह सकता है। मतलब अभी भी स्ट्रेंथ बनी हुई है, लेकिन अगर कुछ लेवल को पार कर दे तो अच्छा रह सकता है। बोलिंजर बैंड को हम देखेंगे खास करके। यहाँ पर हम देखें वन आवर चार्ट, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कल का दिन की ये आप हाई इधर देखिए और आज का दिन का हाई देखिए। कल ही जो है यहाँ से इसने अंदर जो है इसने रजिस्टर फेस किया था, वापस से नीचे आया था। आज भी अगर देखिए तो उसी लेवल के आसपास अभी ये टिका हुआ है, वहाँ पर उस लेवल के आसपास है। अब इसको पार करता है या नहीं वो देखना बनता है। और कल भी हमने चर्चा की थी कि अगर कुछ लेवल को ये पार करे तो एक हज़ार अस्सी या फिर एक ग्यारह सौ से ग्यारह सौ बीस तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। और यहाँ पर अभी एक हज़ार बारह के आसपास का प्राइस है। आज का लो आप देख सकते हैं, नीचे से ऊपर की बात करें तो वापस से आज भी जो है तीस रुपये के आसपास का जो है इसके अंदर बाउंस बैक देखने को मिला है। अब यहाँ पर देखें वीकली चार्ट, और ये कई बार हमने चर्चा की कि हज़ार से लेकर 980 का जो जोन है क्यों इतना एक मतलब कि इंपॉर्टेंट ये लेवल हो सकता है अभी लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे एक कई बार हमने चर्चा की कि ये मेक और ब्रेक लेवल है ऐसा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी नीचे आया था, उसके बाद जब ये बाउंस बैक आया था तो इस लेवल के आसपास कई दिनों तक जो है ये मतलब कि इसने स्ट्रगलिंग की थी, इसके ऊपर जा नहीं पा रहा था। यहाँ पर जैसे कि देखें एक बाउंस बैक आया, उसके बाद यहाँ पर भी इसने रजिस्टेंस फेस किया। ये वीकली चार्ट है, तो अभी इसी लेवल के आसपास ये जो है काम कर रहा है। इसके ऊपर ब्रेकआउट दिया, अब नीचे आया, वापस से उसके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और वीकली चार्ट के ऊपर थोड़ी सी बड़ी कैंडल यहाँ पर मूविंग एवरेज यहाँ पर लगाई है, तो इसको भी जो है आप इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं।
क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर इन दोनों ही लेवल को ये पार करता है तो अब इसके अंदर जो है फर्दर तेज़ी आ सकती है, इसके लिए अच्छा रह सकता है फिलहाल। और ये लेवल ज़्यादा दूर है भी नहीं, अभी एक हज़ार दस के आसपास का प्राइस है, पचास वीक का मूविंग एवरेज एक हज़ार चौंसठ और ये जो दो सौ वीक का मूविंग एवरेज ग्यारह सौ के आसपास का है। अभी पिछले तीन हफ्तों से अगर देखें तो उसी लेवल से नीचे काम कर रहा है, वहाँ पर ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है कहीं ना कहीं उस लेवल के आसपास। और ये रही बात हुई रजिस्टेंस की, और ये जो है बात हुई अब इसके सपोर्ट की। और कई लोग नए लोग व्यूअर्स भी आते हैं, इसी वजह से जो है यहाँ पर ये आप इसको मतलब कि इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं। दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज काफ़ी इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज इसके लिए हो सकता है। और एक चीज़ है, मार्केट अगर मार्केट का साथ रहना भी ज़रूरी है। आज मार्केट के अंदर अच्छी खासी जो है करेक्शन आई। कल कल की आप हमारी कम्युनिटी पोस्ट को देख सकते हैं, इक्कीस हज़ार आठ सौ के आसपास जो है हमने पोस्ट डाली थी, वहाँ से निफ्टी के अंदर ज़रा देखिए कितना करेक्शन आया। आप वो पोस्ट एक बार ज़रूर देख सकते हैं, टाइम भी देख सकते हैं। कल जब मार्केट इक्कीस हज़ार आठ सौ के आसपास था तब हमने जो है कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर वो पोस्ट डाली थी कि प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है मार्केट के अंदर। वहाँ से ऑलमोस्ट जो है ढाई सौ पॉइंट के आसपास, दो सौ ढाई सौ पॉइंट के आसपास की निफ्टी के अंदर करेक्शन आ चुकी है। अब यहाँ पर ये कैंडल को भी आप देख सकते हैं, पिछले सात दिनों से यहाँ से लेकर यहाँ तक इसी मूविंग एवरेज के आसपास, दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज के आसपास ये स्ट्रगलिंग कर रहा है। यहाँ पर ये अभी सपोर्ट ले रहा है। यहाँ पर एक, एक बार थोड़ा सा नीचे टूटा था लेकिन हल्का सा ही वापस से इसके ऊपर जो है अब ये एक तेज़ी दिखाने की कोशिश कर रहा है। और आज की ये जो कैंडल है वो भी अगर देखें तो थोड़ी सी ड्रैगन फ्लाई डोजी जैसी कैंडल अभी बन रही है, लेकिन अभी दिन बाकी है, दोपहर के बाद क्या होता है वो देखना बनता है। अभी फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर काम कर रहा है और ये जो दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज है उसके भी नीचे ये इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज, ये भी अगर देखें तो अच्छा खासा इसके लिए सपोर्ट बन सकता है। पिछली बार भी उस लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया था तब वो नीचे था और यहाँ से अच्छा खासा बाउंस बैक आया था। अब ये साढ़े नौ सौ के आसपास आ चुका है। और अब यहाँ पर ज़रा देखिए बोलिंजर बैंड को, तो ये जो है काफ़ी एक यूजफुल इंडिकेटर रह सकता है। यहाँ पर एक हज़ार और तीस का जो प्राइस है, कल वो ये जो है एक हज़ार पंद्रह के आसपास था, इसकी ये इसकी मिडिल लाइन है, इसको ये पार करता है तब जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके लिए अच्छा रह सकता है। जैसे कि ये एक हज़ार तीस को ये अभी ऊपर जा रही है और कल जो है इसी लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया था, तो अगर आज भी थोड़ी सी और तेज़ी आती है तो यहाँ पर इस लेवल के आसपास या फिर इससे थोड़ा सा नीचे जो है ये फिर भी, फिर से जो है रजिस्टेंट फेस कर सकता है। कल यहाँ पर इसने रजिस्टेंट फेस किया था, सपोर्ट नहीं। अब देखिए और साथ साथ इसकी जो निचली लाइन है वो नौ सौ के करीब पहुँच चुकी है, ऊपरी लाइन जो है वो ग्यारह सौ अस्सी के आसपास है। और ख़ास करके तो जो है वो फिफ्टी वीक का मूविंग एवरेज और दो सौ वीक का मूविंग एवरेज उसके ऊपर जो है ध्यान रख सकते हैं। अगर इस रजिस्टेंस को पार करता है तो फर्दर तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। एम एस सी डी की बात करें तो यहाँ पर आप देखें तो आज भी वो जो बार है कल के मुकाबले थोड़ा सा छोटा बनने की अभी कोशिश कर रहा है। अगर ये तेज़ी कंटिन्यू रहती है, थोड़ी सी और तेज़ी आती है तो ये यहाँ पर एक बुलिश क्रॉसओवर होने की जो है संभावना रह सकती है, लेकिन वो जो है कुछ लेवल को पार करे तब हो सकता है, ऐसा लग रहा है फिलहाल, क्योंकि अभी भी जो है ये बार थोड़े से बड़े ही है। और आर एस आई की बात करें तो सिक्सटी टू के आसपास है। आर एस आई की अगर बात करें तो ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ जो है अभी और नहीं आ रही है, लेकिन ये स्ट्रेंथ को टिकाने की कोशिश कर रहा है। भले ही ये एक ही लेवल के आसपास यहाँ पर काम कर रहा है, लेकिन अभी स्ट्रेंथ टिकी हुई है ऐसा लग रहा है।
तो कहीं ना कहीं अगर मार्केट का साथ रहता है तो इसके अंदर जो है तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। पिछली बार भी हमने बात की थी कि हाँ मार्केट का असर इसके ऊपर पड़ सकता है। अब इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट भी जो है जल्द आ सकते हैं, इसकी जब भी तारीख आएगी तो उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट कैसे रह सकते हैं उसके ऊपर भी हमने चर्चा की है, तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर देख सकते हैं हमारे चैनल के ऊपर जाकर। यहाँ पर जो है आज के ये एक तो ये तेज़ी की रीज़न क्या हो सकती है वो भी अगर अगर मतलब कि एक प्रिडिक्शन देने की कोशिश की तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि एक तो ये सपोर्ट जो है वहाँ पर 200 दिनों का मूविंग एवरेज है उसके आसपास से इसके अंदर ये बाउंस बैक दिया है ऐसा लग रहा है। साथ साथ मार्केट अगर देखें तो जो करेक्शन आया निफ्टी के अंदर तो कहीं ना कहीं ऐसा मतलब कि एक हो सकता है कि नीचे से जो है हल्का सा बाउंस बैक देने की कोशिश करे, उस वजह से भी जो है ये पहले से इसके अंदर जो है बाउंस बैक आया। अब फॉलोइंग बाइंग आती है नहीं वो देखना बनता है कहाँ पर इसकी जो है क्लोजिंग होती है। अगर ये एक हज़ार और बीस के ऊपर अगर ये क्लोजिंग देता है तो अच्छा रह सकता है आज के दिन, क्योंकि एक हज़ार और पंद्रह के आसपास जो कल हाई बनाया था उसी लेवल के आसपास अभी भी ये जो है टिका मतलब कि वहाँ पर अटक रहा है कहीं ना कहीं। तो अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। एक हज़ार और दस के आसपास का प्राइस है, एकदम से नज़दीकी सपोर्ट अगर इसका देखें जो कि हज़ार का लेवल है, इसको तो मतलब कि ये आसानी से तोड़ भी सकता है अगर कुछ उठा पटक आती है तो। लेकिन इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो है अभी भी ये नौ सौ अस्सी का जोन है। उसके नीचे देखें तो नौ सौ पचास का जोन, क्योंकि वहाँ पर इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज है, और उसके नीचे देखें तो नौ सौ बीस से लेकर नौ सौ रुपये का जोन, क्योंकि वहाँ पर फिफ्टी परसेंट के आसपास का रिट्रेसमेंट इस लेवल के आसपास है। तो ये नज़दीक शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये सपोर्ट है, इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं। अब अगर रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस जैसे कि हमने देखा, एक तो ये एक हज़ार और बीस के आसपास का जोन है जो कि काफ़ी नज़दीकी रजिस्टेंस है। उसके ऊपर भी देखें तो एक हज़ार और तीस से लेकर एक हज़ार और चालीस का जोन, क्योंकि यहाँ पर जो है बोलिंजर बैंड की मिडल लाइन है कहीं ना कहीं। और उसके ऊपर जैसे कि हमने दो वो मूविंग एवरेज देखी, एक हज़ार सत्तर से लेकर ग्यारह सौ का जोन, अगर इन लेवल को ये पार करता है तब फर्दर तेज़ी आने की संभावना इसके अंदर रह सकती है, जो कि इसको वापस से जो इसने हाई बनाया था अभी रिसेंटली यहाँ पर ये बारह सौ से साढ़े बारह सौ तक भी मतलब कि जाने की संभावना रह सकती है। लेकिन इस हफ्ते की बात करें तो ग्यारह सौ रुपये का लेवल जो है वो आने की संभावना रह सकती है अगर मार्केट का साथ रहता है, साथ साथ ये फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर टिका रहता है और ये फॉलोइंग बाइंग अगर जो है आती है तब की बात है अगर देखें तो। और थोड़ा सा वॉल्यूम के अंदर अगर बढ़ोतरी देखने को मिले तो अच्छा रह सकता है। और आज के वीडियो में इतना ही, देखते हैं क्लोजिंग कहाँ पर आती है। अगर एक हज़ार बीस से ऊपर क्लोजिंग देता है तो अच्छा रह सकता है फिलहाल। और मेन चीज़ अगर और भी एक देखें तो ये कुछ रजिस्टेंस जो है वो नज़दीकी यहाँ पर जो है बने हुए हैं, जैसे कि एक हज़ार और तीस का जोन जो है वो भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट इसके लिए रजिस्टेंस बन सकता है, क्योंकि वहाँ पर अभी बोलिंजर बैंड का मिडल लाइन है और ये अभी ऊपर जा रही है, कल हो सकता है और भी थोड़ी सी ऊपर जाए। तो आज के वीडियो में इतना ही, डिटेल में शाम को इसके ऊपर चर्चा करेंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.